ये लोगों के पास आपको लिए चलते हैं और सीधे उनके मन की बात जानते हैं। क्या लगता है 24 में वोट करेंगे आप
हाँ, बीजेपी को।
बीजेपी को? क्यों, ऐसा क्यों?
सबसे ज़्यादा विकास कार्य बीजेपी ने कराया यहाँ पे।
अच्छा, तो पहले 60 साल में कुछ नहीं हुआ था?
कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ पहले।
है? ऐसा क्यों लगता है कि ये 10 साल में ही काम हुआ?
आप चल के देख लो, कोई सी भी रोड पे काम देख लो, सब पे काम चल रहा है दबा के, सब बीजेपी ने कराया।
सब बीजेपी ने किया है, ऐसा लोगों का कहना है और वो कह रहे हैं कि आप चलकर देख लीजिए अगर आपको बात पर यकीन नहीं होता। इतना काम हुआ है सर?
काम बहुत हुए हैं और कामों की लिस्ट इतनी लंबी है कि आप आसानी से उनको गिना भी नहीं सकते, यानी पूरा दिन लग जाएगा गिनाने में। बिजली की व्यवस्थाएं अब सुचारू रूप से हो गई। सबसे बड़ी जो बात थी कि सिक्योरिटी, आज यहाँ कोई भय नहीं है किसी भी व्यापारी में, खुल के आता है खुल के जाता है। नहीं तो पहले तो अपनी दुकान से निकलते हुए थैला भी हाथ में रखते हुए घबराता था कि कहीं कोई लूट के नहीं ले जाए, मुझे ही ना ले जाए कहीं साथ में। और आए दिन होते थे, कभी कोई इस चौराहे पर लूट हो रही है, कभी उस चौराहे पर लूट हो रही है, चारों तरफ लूट ही लूट थी। अब आजकल अपराधियों की ये स्थिति है कि अब अपराधी हमें ढूंढने से भी नहीं मिल रहे।
अच्छा, अपराधी ढूंढने से भी नहीं मिल रहे, ये बड़ा स्टेटमेंट है। इसके लिए कितना योगदान मोदी सरकार का?
देखिए, योगी सरकार तो यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त काम कर रही है। हम देख रहे हैं क्षेत्र में, पहले हम घर से बाहर बहन बेटी कैसे निकलती थी तो उसको ये नहीं पता चलता था कि वो सुरक्षित घर पहुँचेगी या नहीं पहुँचेगी। भय का माहौल इतना रहता था उस टाइम पर। आज के डेट में देखें तो जितना योगी सरकार ने किया है, आज बहन बेटियाँ सुरक्षित हैं। व्यापारी वर्ग की बात करें तो व्यापारी भी आज की डेट में खुश है, क्योंकि हम लोग पहले हम जब यहाँ आते थे तो भय का माहौल इतना रहता था कि हम सोचते थे कि शाम को भी हम लोग यहाँ से जाएंगे, सुरक्षित जाएंगे या नहीं जाएंगे। लेकिन आज के डेट में हम लोग बड़े खुशहाल हैं, हमें किसी तरह से कोई समस्या।
कोई डर नहीं है, कोई डर नहीं है। डबल इंजन की सरकार कैसा काम कर रही है उत्तर प्रदेश?
बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
अच्छा, ये इसके पे कोई मुझे आप 3-4 काम गिनवा सकते हैं?
नहीं, बिजली सुचारू रूप से आ रही है, सड़कें हाईवे सब बढ़िया चल रहे हैं सारे जो हैं, और व्यवस्था सारी बढ़िया है सब।
आपको क्या कहना है, कुछ कहेंगे इस पर?
2024 में खैर मोदी जी आ रहे हैं, और क्यों आ रहे हैं उसके लिए 140 करोड़ लोगों की आस्था का सवाल है। तो राम मंदिर का उन्होंने निर्माण करवाया और पूरे देश में एक सुरक्षा का माहौल, एक अच्छा पॉजिटिव माहौल है इस समय। और दूसरा 370 जैसे धारा जो कोई सोच भी नहीं सकता था जिसके बारे में, उसका वो करवाया। आज पूरे हिंदुस्तान में इतने हाईवेज, इतने सड़कें ऐसी बन गई, आप कहीं जहाँ से लेके कहीं भी जा सकते हो आप। और अभी कुछ दिनों में देखना अगले हफ्ते में CAA भी आ रहा है। तो ये बहुत बड़े चीज़ें थी और बहुत ईजिली उन्होंने कर दिया है।
अच्छा, आप एक व्यापारी भी हैं, आप एक बिजनेसमैन भी हैं, तो बिजनेसमैन के लिए कौन कौन सी ऐसी पॉलिसीज हैं जो आप गिनवा सकते हैं कि ये मोदी सरकार में हुआ, पिछले 10 साल में हुआ और इससे बिजनेस में ग्रोथ आया है, इकोनॉमी बेहतर हुई है या खर्च करने की क्षमता बढ़ी है?
पहले के मुकाबले अगर अब की हम बात करें तो जैसे जीएसटी की हम बात करते हैं, पहले बहुत ज़्यादा दिक्कतें थी, घोटाले थे। आज जीएसटी के आने से जो काम करने का एक बहुत स्मूथली काम हो रहा है जीएसटी के आने से। पहले एक छोटी सी चीज़ को अगर हम जीएसटी रिफंड भी चाहते थे, हम इंडिया रिफंड लेते तो 20% 30% हमें एक चार्टेड अकाउंटेंट देना पड़ता था। आज एक भी रुपया वहाँ पर नहीं देना पड़ता। दूसरा और बात करें हम उसकी, सॉरी बात करें हम दूसरी क्या बोलूँ।
कौन सी तमाम पॉलिसीज हैं? बिजनेसमैन से भी बात कर रहे हैं, सिक्योरिटी के लिहाज से भी बात कर रहे हैं। आज अगर यूपी में बात करें तो कितना काम हुआ है Ghaziabad सीट पर, कितना काम हुआ है?
यूपी में तो बहुत काम हुआ है, Ghaziabad में तो काम हो ही रहा है और लगातार काम होते आए हैं। और हम देखेंगे कि सफाई को लेके बहुत अच्छा काम हो रहा है यहाँ पे। पहले जैसे कांग्रेस की सरकार थी, मैंने कभी यहाँ पे सफाई करता हुआ कोई कर्मचारी देखा नहीं था। अब देखो शाम को भी सफाई करते हैं, सुबह में भी सफाई करते हैं, ये क्लीन है सारा। तो स्वच्छ भारत है आज की डेट में, पहले जैसा गंदा भारत अब नहीं रहा है। तो काम बहुत हुआ है मोदी सरकार में।
अच्छा, हापुड़ जिला भी इसी सीट के अंतर्गत आता है, तो वहां पर Ghaziabad सीट के अंदर लोकसभा सीट जो Ghaziabad है उसमें दो जिले आते हैं, Ghaziabad और हापुड़, तो हापुड़ में कितना काम हुआ है?
हापुड़ की तो देखो हापुड़ वाले लोग जानते होंगे, लेकिन ये कि जिस तरह से हाईवे हापुड़ है वो आप आधा घंटे में आप हापुड़ पहुंच जाएंगे। प्लस ये आपकी रैपिड मेट्रो बनाई है इन्होंने, ये दुहाई तक हो गई है, आगे मेरठ तक भी जाएगी। तो काम में तो कहीं कोई कमी नहीं है। और सबसे बड़ी जो चीज़ है इकोनॉमिकली, फाइनेंशियली मोदी सरकार के बारे में बहुत कम लोगों को पता है अभी, क्योंकि ज़्यादातर टीवी पे ही देखते हैं और टीवी का कोई इतना विशेष प्रभाव पड़ता नहीं है। जो प्रैक्टिकल ये है कि मोदी सरकार ने कोरोना के बाद व्यापारियों की जो कमर जो टूट जाती उसको जोड़ के रखा बैंकों के थ्रू, बैंकों से बिना मांगे लोन मिले। और आज भी मोदी सरकार ने MSME के तहत 25% तक अगर आपका GST turnover है, यानी कि ईमानदारी से आप काम करो तो
ये तो वो बात हो गई कि बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना फिर।
आप GST turnover अगर आपका है ईमानदारी से काम करने, तो बैंक आपको खुद कह रहा है मैनेजर कि आपको 25% तक बिना किसी चीज़ को रखे हुए, बिना कोलेट्रल के आपको लोन मिलेगा और कोई परेशानी नहीं है, आधा घंटे में आपका लोन पास हो जाता है अगर आपका पीछे बैकग्राउंड बिल्कुल ठीक है तो। अगर आप हेरा फेरी कर रहे हैं तो आप परेशान हैं।
एक आम चेहरा आम चुनाव को लेकर क्या सोच रहा है, आपकी क्या सोच है मोदी सरकार?
मोदी सरकार तो अच्छा काम कर रही है, पर गांव के विकास में बिल्कुल नहीं है। हम हरदोई जिला से बिलोंग करते हैं। हमारे फैमिली में 20 से 22 लोग हैं, एक भी शौचालय नहीं दिया है। और मेरे पापा के नाम शौचालय आया भी है, ग्राम प्रधान खा गए हैं, कागजों में ओके है,
अच्छा, तो यानी आप ऊपर से काम हो रहा है, नीचे में धांधली है।
नीचे धांधली नहीं घोर धांधली है। हमारे गांव में आके कोई नहीं दे रहा है। ब्लॉक में हमने कंप्लेन करे, वो कहते तुम्हारा पैसा निकल गया, हम इसके जिम्मेदार थोड़ो नहीं।
कौन है प्रधान, कौन?
इस समय है बिट्टा देवी, बिल्कुल नहीं कर रही है।
काम नहीं कर रही है तो ऊपर तक शिकायत लगाए हो?
हमने लगाया 1076 पे योगी जी के यहाँ फ़ोन करते हैं, वो कहते हैं जी इसकी तो वो आ गई है, तुम्हें मिल तो गया है।
चलिए, उम्मीद करते हैं कि न्यूज़ नेशन के माध्यम से आपकी आवाज वहां तक पहुंचेगी। बाकी 2024 में प्रधानमंत्री किसको बनाइएगा?
हम तो मोदी जी को ही बनाएंगे, पक्के बीजेपी वाले हैं, ऐसे थोड़ा।
मोदी जी को बनाएंगे। अच्छा, पक्के बीजेपी वाले हैं, काम हो ना हो पक्के बीजेपी वाले हैं। मुस्कान कह रही है देश ठीक चल रहा है, हाँ?
हाँ, बहुत बढ़िया।
जीवन ठीक चल रहा है, कामकाज सब बढ़िया है।
जीवन भी बहुत चल रहा है, काम काज भी बहुत बढ़िया चल रहा है। हाँ,
हाँ। किसको श्रेय देंगे इसका?
हम तो जी मोदी जी को देंगे। हाँ जी।
मोदी जी क्या घर आके चला रहे हैं व्यापार?
घर नहीं चला रहे, मगर वहाँ बैठे बैठे सब चला रहे हो।
अच्छा, ऐसा क्यों लगता है, इतना भरोसा क्यों है?
हाँ, भरोसा ही है पूरा। देखो, हम सेफ्टी चलते रात को 12 बजे 1 बजे तक घर जाते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं होती है, ना किसी गुंडे का ना किसी चोर का। पुलिस वाले सामने दिखते रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती हमें। आराम से बस वही मोदी मोदी जाते रहो, आराम से सही है हमारा।
जब मोदी मोदी जपते रहो सब कुछ ठीक हो जाएगा। आप एक युवा हैं, आपकी क्या सोच है सरकार को लेकर, मुतमईन है?
मैम मेरी सोच ये है कि जो मोदी जी के जो वादे थे, जैसे राम मंदिर को लेके इनका था और 370 को लेके था, वो उन्होंने पूरे करे। तो इसी के बेस पे मुझे लगता है कि वोट हमको इस बार देना चाहिए, इन्हें थर्ड टर्म देनी चाहिए, क्योंकि जो इन्होंने वादे करे वो उन्होंने पूरे करे।
देखिए, युवाओं के लिए इससे बड़े मुद्दे शायद रोजगार, अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी, फॉरेन पॉलिसीज, ये सब है, तो उस क्षेत्र में काम हुआ है?
मैम इकोनॉमी आप देख लीजिए, जब ये आए थे तब कितने नंबर पे थी, आज कितने नंबर पे है, और नेक्स्ट टर्म के लिए बोल रहे हैं कि हम थर्ड पे लाएंगे। तो इकोनॉमी में भी काम हो रहा है और रोजगार भी मिल रहा है, सब चीज़ हो रही है। देखने वाला जो पॉजिटिव साइड देखेगा वो देखेगा, जिसको नेगेटिव देखने वो नेगेटिव देखेगा। तो यही।
अच्छा, राहुल गांधी यात्रा कर रहे हैं, पता है कहाँ कर रहे
हाँ जी, वो आसाम साइड में है शायद से भी। वो तो पहले भी कर रहे थे यात्रा, उन्होंने तो पूरे देश की यात्रा करी है, आगे भी करते रहेंगे, करते रहें, बढ़िया है, बट आएंगे मोदी जी।
हैं? अच्छा, वो यात्रा करते रहे, आएंगे मोदी जी।
हाँ जी।
क्या लगता है दोस्त?
ठीक है, बहुत बढ़िया।
हाँ, क्या ठीक है?
मोदी जी की सरकार आएगी फिर भी आएगी।
अच्छा, कितनी बार आएगी?
हाँ, खुले से जब तक रहेंगे तब तक आएगी।
जब तक रहेंगे तब तक आएगी। तो वही तो बड़ी भविष्यवाणी ऐसा इतने इतने खुश क्यों है मोदी जी से?
हाँ जी, भविष्यवाणी है। मोदी अच्छा कार्य कर रहा है, बाकी कुछ ऐसे कर्मचारी हैं जो कि गलत करते हैं, हम बड़े नेता बदनाम होते हैं, ये है। हाँ जी, यही बात है। जैसे
तो बड़े नेता तो उसमें कांग्रेस में,
बड़े नेता बदनाम होते हैं, छोटे कार्यकर्ता जो गलत करते हैं। बाकी कांग्रेस वाले देखो जो इस समय मौजूदा हालत में है वो सही काम कर रहे हैं।
तो बड़े नेता कांग्रेस वाले और समाजवादी पार्टी।
समाजवादी पार्टी देखो अपनी जगह है, ये पार्टी अपनी जगह है, बाकी तो ये काम सही कर रहे हैं।
24 में किसको बनाएंगे?
मोदी जी को बनाएंगे डंके के साथ में।
अरे डंके की चोट पे बनाएंगे।
हाँ जी।
आप किसको बनाएंगे, किसकी सरकार बना रहे हैं 24 में?
मोदी जी, मोदी जी, मोदी।
मोदी जी। क्यों?
पहले मोदी जी, उसके बाद योगी जी।
अच्छा, ये सबने सलाह कर ली है क्या यही बोलना है?
नहीं, मैं तो उधर से आया हूँ।
अच्छा, आप घर से आए हैं।
नहीं, घर से नहीं आया हूँ, ऑफिस है वहीं से आया हूँ।
अच्छा, क्यों क्यों बनाएंगे मोदी जी?
ठीक है, बढ़िया चल रहा है, फर्स्ट क्लास काम है मोदी जी के, क्या दिक्कत है। हाईवे बढ़िया हो गए हैं और 2-2 हज़ार आई रही है किसान के, 28 तारीख आज शायद आ जाएंगे, हमारे भी आते हैं पिताश्री के अकाउंट में। गन्ने की पेमेंट टाइम पे आ रही है, और क्या चाहिए फिर।
तो किसान तो धरने में क्यों बैठे हैं?
कौन सा किसान गन्ने बैठा है?
तो एक पंजाब में एक पंजाब में किसान है, इधर हमारे हापुड़ में किसान ही नहीं है, बिजनौर में
कहते हैं पश्चिमी यूपी से भी आए हैं। मैं तो कह रही हूँ ना, कह रहे पश्चिमी यूपी से भी आए हैं।
कौन आया है? कहीं नहीं है, बताओ कहाँ है?
टिकैत साहब परसों ट्रैक्टर मार्च निकाला है 26 तारीख को।
ये साहब तो बड़े वाले जमींदार हैं, किसान कहाँ है? वे जमींदार हैं, किसान थोड़ी हैं। किसान बेचारा 10-10 बीघे का किसान अपना काम कर रहा है, टाइम पे पेमेंट आ रही है, और क्या चाहिए उसे?
वो तो कह रहे हैं किसान को याद कराना पड़ता है सरकार को कि हम हैं।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये सरकार फिर भी किसान के बहुत हित में है, वरना मुरादनगर पे लठ भी पड़ेंगे
आपको एमएसपी नहीं चाहिए? एमएसपी नहीं चाहिए?
एमएसपी जहाँ तक जरूरत है वहाँ तक दे सरकार। ऐसा नहीं है कि हर चीज़ पे एमएसपी लागू नहीं हो पाती है, अर्थव्यवस्था भी देखनी होती है। अब हर चीज़ पे एमएसपी, साइकिल वाला भी कहने लगे, खाने वाला भी कहने लगे एमएसपी, तो सब थोड़ी ना मिल जाएगी। ऐसे नहीं होता है, जो चीज़ें हैं वो होंगी। वो बड़े बड़े ऊपर राजनीतिज्ञ बैठे हैं, वो इतनी ऐसे देखने के बाद, धरने देखने।